दोस्तों, स्वागत है आपका TECHVILLA यूट्यूब चैनल में। इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं WhatsApp में Message Seen कैसे हाइड करें या फिर WhatsApp में जो सीन है उसको कैसे हटाएँ या कैसे छुपाएँ। तो दोस्तों, इसको जानने के लिए सबसे पहले तो हम WhatsApp में चले जाते हैं और आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं how to remove और हाइड सीन इन WhatsApp. तो सबसे पहले इसको करने के लिए आपको दोस्तों WhatsApp ओपन करने के बाद में ऊपर राइट कॉर्नर में थ्री डॉट्स हैं, इस पर क्लिक कर दीजिए। करने के बाद में यहाँ पे सेटिंग वाला ऑप्शन इस पर चले जाइए। जाने के बाद में अकाउंट वाला ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है, इस पर चले जाइए। जाने के बाद में प्राइवेसी वाला ऑप्शन देखने को मिल रहा है, इस पर चले जाइए। वैसे आपको देखेंगे दोस्तों नीचे का आप देखेंगे रीड रिसिप्ट नाम से एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है। ये वैसे बेसिकली ये ऑन रहता है, नॉर्मली ये ऑन रहता है। ऑन रहने का मतलब ये है कि अगर आपने जो मैसेज लोगों को भेजा है उनको दिख जाएगा, आपको पता चल जाएगा कि हमारा ये मैसेज उसने पढ़ लिया है, और जो दूसरा भेज रहा है वो आपको पता, वो उसको दिख जाएगा कि उसने पढ़ लिया है। लेकिन अगर इसको आप यहाँ से ऑफ कर देते हैं तो अब जो है दोस्तों आप जो भी मैसेज किसी को भेजते हैं या जो मैसेज दूसरों का आपके पास में आ रहा है उसको ये पता नहीं चलेगा कि आपने उसको पढ़ लिया या सीन कर लिया है। तो यहाँ पे दोस्तों जैसे मुझे एक मैसेज अभी यहाँ पे आने वाला है, उस मैसेज को मैं यहाँ पढ़ूंगा, लेकिन आप देखेंगे जैसे मैं इधर पे अपना मैसेज भेज दे रहा हूँ, ये देखिए मैसेज जो है मेरा वहाँ पे चला गया है और उसने सीन भी कर लिया है। लेकिन आप देख सकते हैं यहाँ पे वो रिसिप्ट का जो <coughs> ब्लू साइन आ जाता है वो ब्लू साइन यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिल रहा है, और ना जो हमारा भेजा हुआ मैसेज है उसमें भी हमें जो है ब्लू साइन नहीं देखने को मिल रहा है। तो इस तरह से दोस्तों जो है हमारा WhatsApp में आप जो है सीन मैसेज का जो है हटा सकते हैं और बंद कर सकते हैं।